સુરતમાં આગામી બજેટમાં ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગની અપેક્ષાઓ, ઇન્કમટેક્સ સ્લેબ વધારવાની માંગ કરવામાં આવી છે, તો જીએસટીના ફોર્મ અપલોડ કરવામાં સર્વરની સમસ્યા દૂર કરાય તેવી પણ છે. સરકારનો હેતુ ટેક્સ કલેક્શન હોવો જોઈએ, દંડ કે પેનલ્ટી વસૂલાત નહીં. સુરતને ગાર્મેન્ટ હબ જાહેર કરવાની પણ માંગ કરવામાં આવી છે. શૈલેષ સંવાદદાતા લાઈવ જોડાઈ ગયા છે સુરતથી. શૈલેષ, આગામી બજેટમાં ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગની અપેક્ષાઓ સરકાર તરફથી શું શું દેખાઈ રહી છે?
ચોક્કસપણે દર વર્ષે સુરતના ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગની અપેક્ષાઓ ખૂબ બધી હોય છે. દર વખતે અપેક્ષાઓ સુરતનો ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગ રજૂ કરે છે, પણ એ અપેક્ષાઓ ક્યારેય પૂરી થતી નથી. વધુ એક બજેટ આવી રહ્યું છે ત્યારે વધુ એક અપેક્ષાઓ કેટલીક જાગી છે સુરતના બજેટ, સુરતના ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગની બજેટ અંગે. આપણે વેપારીઓ પાસે જાણીએ શું છે અપેક્ષાઓ, શું શું અપેક્ષાઓ છે આ વખતે?
देखिए, वैसे तो हर बजट में व्यापारियों को अपेक्षा रहती है, लेकिन इस बार व्यापारियों को इतनी ज्यादा अपेक्षाएं वजह ड्यू टू जीएसटी के बाद में जो हमारा व्यापार डैमेज हुआ पचास परसेंट, तो हमें ज्यादा आशाएं हैं। सबसे पहले हमारे को, मैं इनकम टैक्स की बात करता हूं कि इनकम टैक्स स्लैब में इनको थोड़ा चेंज करना चाहिए। पांच लाख तक टैक्स को फ्री रखा है, वो बढ़िया बात है, लेकिन पांच से दस लाख तक की इनकम को दस परसेंट के दायरे में रखना चाहिए, दस से बीस को बीस, उसके बाद में तीस। वजह कि आप जब जीएसटी लाए, वन नेशन वन टैक्स की बात कर रहे थे, जीएसटी से मंथली एक लाख करोड़ का इनकम होने लगी सरकार को, तो इधर इनको सरकार को छूट देनी चाहिए ताकि व्यापारी को व्यापार करने में सुविधा हो। दूसरा सबसे बड़ी हमारी डिमांड है कि हम बार बार डिमांड करते हैं पिछले दो तीन साल से, अभी तो ज्यादा कर रहे हैं कि गारमेंट हब हमें Surat को दिया जाए, उसके संबंधित फैसिलिटी दी जाए। गारमेंट हब अगर हमें मिलता है तो जो हमारा पचास परसेंट व्यापार लॉस हुआ है वो हम कवर कर सकते हैं। वजह कि यहाँ का फैब्रिक आज हम बांग्लादेश भेजते हैं, बांग्लादेश जैसी कंट्री आज एक्सपोर्ट, गारमेंट एक्सपोर्ट में इंडिया को बहुत पीछे छोड़ दी है, तो हमें अगर ये सुविधाएं मिलती है तो हम हमारी जो भी डैमेज हुआ है व्यापार उसको हम कवर कर सकते हैं। तीसरी सबसे बड़ी डिमांड हमारी आईटीसी जीरो फोर है, एक रिटर्न है, उसमें कोई मीनिंग नहीं है, टाइम वेस्ट होता है, व्यापारी उलझ जाता है, व्यापार पे ध्यान नहीं दे पाता है। ये रिटर्न जॉब का है, हम जिन लोगों से काम करते हैं वो स्लम में है, महिलाएं हैं, अनपढ़ है वगैरह, तो मैं चाहता हूं इसको कपड़े से नाबूद किया जाए ताकि व्यापारी व्यापार पे ध्यान लगा सके।
બીજા વેપારીઓ પણ છે, એમની પાસેથી જાણીએ. આઈટીસી ઝીરો ફોરની વાત થાય છે, જીએસટી એક બાજુ એક લાખ કરોડની ઉપર પહોંચ્યો છે, હજી સુરતનો ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગ સ્વીકારી નથી શક્યો જીએસટી?
જીએસટી માટે હજુ પણ જે સ્મોલ અને મીડિયમ ક્લાસના એન્ટરપ્રેન્યોર્સ કે બિઝનેસમેન છે તેના માટે પણ તકલીફો હજુ ત્યાં ને ત્યાં જ ઊભી છે. આના માટે બહુ જ જરૂરી છે કે રેક્ટિફિકેશન, કરેક્શન એમાં એલાઉ થાય, કારણ કે જ્યાં સુધી કરેક્શન નહીં હશે ત્યાં સુધી લિટિગેશન્સ ઇન્ક્રીઝ થયા કરશે. તો તેના માટે કોઈ પણ લોમાં તમે ડાયરેક્ટ ટેક્સીસ ઉઠાવીને જોઈ લો, તેમાં ઇન્કમ ટેક્સ છે જેમાં રિવાઇઝ રિટર્નનું પ્રોવિઝન છે, ટીડીએસમાં કરેક્શન્સ એલાઉ થાય છે, તો આપણે જીએસટીમાં શા માટે એ લોકો એલાઉ નથી કરતા અને એ લોકો આગળ ફોર્સી નથી કરી રહ્યા કે ભાઈ એનાથી કેટલું વધારે લિટિગેશન્સ ક્રિએટ થશે અને ડિપાર્ટમેન્ટ સાથે વેપારી તથા એના સીએ રિપ્રેઝેન્ટ કરવા દરેકે દરેક મંથના રિટર્ન માટે જવું પડશે, તો એ અનનેસેસરી હર્ડલ પુરવાર થશે બિઝનેસ માટે અને પ્રોફેશનલ્સ માટે.
એક યુવાન વેપારી પણ આપણી સાથે છે. શું અપેક્ષા છે આ વખતે બજેટ?
मैं नितिन जैन, मेरा टेक्सटाइल में कपड़े का व्यापार है। अपेक्षा इस आने वाले बजट से सिर्फ यही है कि हमारी जो निर्मला सीतारमण जो हमारी वित्त मंत्री हैं, और एक, एक, ए, उनको पहला सौभाग्य है उनके लिए इस देश की वो पहली मतलब, मतलब वित्त मंत्री बन रही हैं और उनका पहला बजट आने वाला है। हम ये चाहते हैं, उनसे अपेक्षा सिर्फ ये है कि ये व्यापारी वर्ग जो बड़ा बेचैन हो रखा है, बड़ा दुखी हो रखा है, संतृप्त हो रखा है, मैं क्या बोलूं कि कह नहीं पा रहे शब्दों से, आप सब समझने की कोशिश करें कि इन उलझनों के बीच में इतना उलझ गया है कि एक छोटा व्यापारी बड़ा नहीं बन पा रहा है, बड़ा और बड़ा होता जा रहा है, उसकी कोई तोड़ नहीं कर पा रहा है और उसका ग्राफ कहाँ जा रहा है पता नहीं, लेकिन छोटा कहाँ जा रहा है वो भी पता नहीं आ पा रहा है, वो लापता होते जा रहे हैं। ऐसे ऐसे छोटे व्यापारियों को मद्देनजर रखते हुए हम उन छोटे व्यापारियों को मद्देनजर रखते हुए हम अपना बजट ऐसा पेश करें कि उनको राहत आए। नहीं तो इतने परेशान होते जा रहे हैं कि कागजों के बीच में इतने उलझ गए हैं कि छोटे व्यापारी जीएसटी की परिभाषा तक नहीं समझ पा रहे, उन्हें भरना पड़ रहा है। गलत बात नहीं है, हमको कायदे मिलना चाहिए, कानून होना चाहिए, सारी व्यवस्था होना चाहिए, लेकिन एक व्यवस्था के ऊपर ही एक व्यवस्था होनी चाहिए जिसमें सब लोग व्यवस्थित रहें।
जीएसटी अभी भी Surat की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का प्रॉब्लम है और बजट में ये अपेक्षा है आप?
ये टेक्सटाइल का जो इंडस्ट्री का नेचर देखो आप, इतना सेगमेंट में है, इतने पार्ट में है कि आप ग्रेनुअल से शुरू करो तो पीओआई, पीओआई से शुरू करो तो उसके बाद आपका टेक्सचराइजिंग, फिर ट्विस्टिंग है, कहीं वीविंग है, फिर कहीं डाइंग है, प्रिंटिंग है, कहीं वैल्यू एडिशन है, एम्ब्रॉयडरी है, चिकन है, लेस वर्क है, मतलब इसमें अनगिनत प्रोसेस है। तो अगर जीएसटी जैसा कानून कपड़े पे रहा, टेक्सटाइल पे रहा, तो टेक्सटाइल इससे उबर ही नहीं पाएगा। सरकार को ये ध्यान देना चाहिए।